हेलो क्लास फिफ्थ, सब्जेक्ट आपका कंप्यूटर्स। सेकेंड यूनिट टेस्ट के लिए आपने प्रिपेयर करना है फोर्थ लेसन विंडोज़ एक्सप्लोरर। और अभी हम अपना चैप्टर कर रहे हैं M S Word. So open your books. M S Word में हमने एम एस वर्ड ओपन करना सीखा था कि किस तरीके से आप और प्रोग्राम्स की तरह अपने एम एस वर्ड को ओपन कर सकते हैं, जिसमें आपको ब्लैंक डॉक्यूमेंट मिलता है। ठीक है, टाइटल बार आपका होता है यहाँ पे, इसके कंपोनेंट्स क्या क्या हैं, ribbon, ruler, document area, status bar, scroll bar, entering text, ये हम कर चुके हैं। नेक्स्ट, इससे हमने क्या था प्रीवियस वीडियो में, सिलेक्टिंग द टेक्स्ट, किस तरीके से हम कोई भी टेक्स्ट या जो हमने लिखा होता है, अपनी कोई डॉक्यूमेंट हमने बनाया है, उसमें कोई चीज़ हमने टाइप करी है, तो किस तरीके से हम उस सेलेक्ट करेंगे। तो इसके लिए बहुत सारी चीज़ें हमने करी थी कि यहाँ पे बहुत सारे तरीके हैं कि जिसकी मदद से आप क्या कर सकते हैं, उसे आप चूज़ कर सकते हैं। लाइंस को किस तरीके से कर सकते हैं, सेंटेंस को, पैराग्राफ को हमने अगर आप चूज़ करना चाहते हैं तो अलग-अलग तरीक़ों से हम क्या कर सकते हैं, इसे सेलेक्ट हम कर सकते हैं। नेक्स्ट हम करेंगे आज अपना पेज नंबर है आपका 57, सिलेक्शन यूजिंग कीबोर्ड। अब की कोई भी चीज़ अगर हम सिलेक्ट कर रहे हैं, अभी तो हमने किससे किया था कि यहाँ पे हमने माउस की मदद से हमने सिलेक्ट किया था, चूज़ करा था। आज हम करेंगे selection with using keyboard. Keyboard जो हमारा है उसकी मदद से भी हम सिलेक्ट हम कर सकते हैं। कैसे करेंगे? Different key combinations can be use to select text. To do so place the insertion point to left of the text you want to select. अब आप क्या कर सकते हैं, जो आपके जो कीबोर्ड है उसमें जो कीज़ है उसकी मदद से आप क्या कर सकते हैं, अपने जो भी आप सेलेक्ट करना चाहते हैं उसे आप सेलेक्ट कर सकते हैं किसी भी टेक्स्ट को। तो यहाँ देखिए, पहला क्या है आपका सिलेक्ट और कॉम्बिनेशन क्या है आपका की का, a character to the right of the cursor. अगर आप कर्सर के दाईं तरफ अगर आप कोई भी कैरेक्टर को, किसी भी चीज़ को आप सेलेक्ट करना चाहते हैं तो उसके लिए क्या करेंगे, शिफ्ट प्लस आप क्या करेंगे, राइट एरो को क्या करेंगे, जो आपके एरोस कीज होते हैं उसमें से आप राइट एरो की को प्रेस करेंगे दोनों को साथ, शिफ्ट और प्लस एरो, तो वो आपका क्या हो जाएगा, राइट साइड में कोई भी कैरेक्टर है आपका, कोई भी अल्फ़ाबेट्स है या नंबर है, वो क्या हो जाएगा आपका सिलेक्ट आपका हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका character to the left of the cursor. अगर आप कर्सर के लेफ्ट साइड, लेफ्ट कैरेक्टर को अगर आप चूज़ करना चाहते हैं, सिलेक्ट करना चाहते हैं, तो उसके लिए क्या करेंगे, शिफ्ट के साथ आप लेफ्ट एरो की का इस्तेमाल आप करेंगे। वन लाइन डाउन, अगर आप नीचे की तरफ आप कोई लाइन आप चूज़ करना चाहते हैं तो उसके लिए सिंपल है, शिफ्ट प्लस क्या करेंगे आप, डाउन एरो का इस्तेमाल आप करेंगे। अगर आप अब ऊपर वाले लाइन, किसी लाइन के ऊपर वाले लाइन को अगर आप सेलेक्ट करना चाहते हैं तो उसके लिए आप क्या करेंगे, शिफ्ट प्लस यानी कि शिफ्ट को दबाएँगे और आप एरो की का यानी कि जो अप एरो की है उसको आप प्रेस करेंगे। तो ये ध्यान रखना है कि आपने दोनों ही चीज़ को आप एक साथ क्या शिफ्ट की को आपने प्रेस कर रखा है और दूसरा जो आप एरो जो भी आप लेफ्ट राइट लेफ्ट या ऊपर नीचे आप कोई भी चीज़ सेलेक्ट करना चाहते हैं तो उस एरोस कीज़ को आप क्या करेंगे, दोनों को साथ में एक साथ आप प्रेस करेंगे। नेक्स्ट है आपका to the beginning of the current line. अगर आप क्या करना चाहते हैं, कोई भी आपकी लाइन है आप उसके पहले ही आप उस पर जाना चाहते हैं, पहली लाइन पे आप जाना चाहते हैं तो क्या करेंगे, शिफ्ट के साथ आप होम की को दोनों को साथ में क्या करेंगे, दबाएँगे, प्रेस करेंगे। To the end of the current line, किसी भी लाइन के अगर आप एंड पे जाना चाहते हैं, आखिरी में जाना चाहते हैं तो शिफ्ट के साथ आप एंड की को प्रेस करेंगे तो आप कहाँ पहुँच जाएँगे, एंड में, लाइन के एंड में आप पहुँच जाएँगे। To the beginning of the current document, अगर आपका डॉक्यूमेंट आपने का कोई पेज बना है, आप पेज में लिख रहे हैं तो आप सबसे ऊपर जाना चाहते हैं तो आप क्या करेंगे, शिफ्ट कंट्रोल और होम तीनों को आप एक साथ प्रेस करेंगे तो आप अपने डॉक्यूमेंट में सबसे ऊपर आप पहुँच जाएँगे। अगर आप डॉक्यूमेंट के यानी कि पेज के सबसे नीचे आना चाहते हैं तो उसके लिए आप क्या करेंगे, शिफ्ट कंट्रोल और एंड। तो बहुत सिंपल से आपकी कॉम्बिनेशन है। एंटायर डॉक्यूमेंट को अगर आप सेलेक्ट करना चाहते हैं, जैसे कि आपका ये पूरा एक पेज है, इसे ही आप पूरा सेलेक्ट करना चाहते हैं तो आप सिंपल करेंगे कंट्रोल प्लस ए का आप क्या करेंगे, सेलेक्ट करेंगे। कभी-कभी आप देखते हैं कि अगर आप कोई पैराग्राफ आपका इस सिर्फ इतने पोर्शन को आप सेलेक्ट पूरा करना चाहते हैं तो तभी भी आप यहाँ पे कर्सर रखते हैं, ठीक है। तो इसको भी आप क्या कर सकते हैं, कंट्रोल प्लस ए से क्या कर सकते हैं आप, सेलेक्ट आप कर सकते हैं। तो एंटायर डॉक्यूमेंट के लिए आप कंट्रोल ए का इस्तेमाल आप करेंगे। बहुत सिंपल सा टॉपिक है आपका ये, इसे आप प्रैक्टिकल ज़रूर करेंगे तब आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा और आपका जो माउस है, आपका जो कीबोर्ड है, उसमें भी आपकी पकड़ क्या हो जाएगी, आपकी अच्छी होगी। नेक्स्ट है आपका कॉपिंग अ टेक्स्ट। अगर आप किसी भी टेक्स्ट को कॉपी करना चाहते हैं तो उसके लिए आपने क्या करना है, in M S Word text can be copied from place to another. तो आप कैसे कॉपी करेंगे, उसके लिए क्या है steps. The steps to copy text from one place to another are, सबसे पहले आप क्या करेंगे, select the text that you wish to copy.
उस टेक्स्ट को आप, उस चीज़ उस टेक्स्ट को आप क्या करेंगे, सिलेक्ट करेंगे जिसको आप कॉपी करना चाहते हैं। सेकंड स्टेप में आपने क्या करना है, click the home tab in the ribbon. अब रिबन में आपको जो आपने देखा है यहाँ पे ये जो आपके रिबन्स होते हैं जिसके क्या ग्रुप्स बने होते हैं हमने पढ़ा था, तो इसमें आप होम टैब पे क्लिक करेंगे। जैसे आप यहाँ पे होम पे क्लिक करेंगे तो क्या होगा, in the clipboard group click the copy option. इसके बाद इस तरीके से आप यहाँ पे मेन्यू आपके लिए खुल जाएगा। ठीक है, यहाँ पे आप देखेंगे कि एक कॉपी का ऑप्शन आपको मिलेगा। इसमें क्या करना है आपने, click at the place where you wish to paste the text. जहाँ पे भी आप चाहते हैं वहाँ पे आप क्या करेंगे, इसे जिस भी जगह पे आप चाहते हैं अपने टेक्स्ट को पेस्ट करना, वहाँ पे उसकी कॉपी करना, तो वहाँ पे आप क्या करेंगे, क्लिक करेंगे उस प्लेस पे। और फिफ्थ में आपने क्या करना है, स्टेप में click the paste option in the clipboard group, और आप उसको क्या कर देंगे, पेस्ट आप ऑप्शन आपको यहाँ पे दिख रहा है, आप क्या करेंगे वहाँ पर उसको क्लिक करेंगे। तो ये आपके क्या है, कॉपी टेक्स्ट, यानी किसी भी टेक्स्ट को आपने कॉपी किस तरीके से करना है, कॉपी करना है जो भी आप चाहते हैं कॉपी करना, तो आपने होम टैब पे का इस्तेमाल करना है और कॉपी ऑप्शन यहाँ पे से लेके आप उसके बाद क्या करेंगे, जहाँ पे आप चाहते हैं वहाँ पे आप उसको क्या कर सकते हैं, पेस्ट आप कर सकते हैं। नेक्स्ट आपको moving text, the text to move text from one place to another. आप अपनी कोई भी टेक्स्ट को मूव करना चाहते हैं, उसकी लोकेशन को चेंज करना चाहते हैं, तो उसके लिए भी आप क्या करेंगे, select the text that you wish to move. जिस भी टेक्स्ट को आप मूव करना चाहते हैं, उसकी पोजीशन को चेंज करना चाहते हैं, उसको आप सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद फिर दोबारा आपको होम टैब पे ही क्लिक करना है। होम टैब पे आपने जैसे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपको क्लिप बोर्ड में कट ऑप्शन आपको मिलेगा, वहाँ पे आप क्लिक करेंगे कट ऑप्शन में। देन फोर्थ ऑप्शन में क्या करेंगे, click at the place where you want to move the text. जहाँ पे आप पहुँचाना चाहते हैं अपने जो आपने कट किया है, जो आपने अपना टेक्स्ट हटाया है, उसे आप वहाँ पे क्लिक करेंगे। ठीक है, आपने वहाँ से क्या कर दिया उसको, जहाँ पे आप चाहते हैं वहाँ पे आप मूव हो जाएगा। और फिफ्थ ऑप्शन में आपने क्या करना है, फिफ्थ स्टेप में select the paste option in the clipboard, और उसके बाद आप क्या कर देंगे, जहाँ पे आप चाहते हैं मूव किया आपने, वहाँ पे आप उसको अपने टेक्स्ट को क्या कर देंगे, पेस्ट आप कर देंगे। तो जो उसकी ओरिजिनल पोजीशन थी वहाँ से हट के वो जो आपने पोजीशन दी है वहाँ पे क्या हो जाएगा, वो आप उसको आप क्या करेंगे, वहाँ पे पेस्ट आप करेंगे, तो उसकी पोजीशन क्या हो जाएगी, चेंज। तो ये सभी चीज़ आप क्या करेंगे, इसको प्रैक्टिकली आपने करना पड़ेगा, आपको प्रैक्टिकल करना ही है इसका, क्योंकि बिना आप जब तक उसको करेंगे नहीं प्रैक्टिकली तो आपको समझ में नहीं आएगा ढंग से, इसलिए आपने इसको, क्योंकि ये जो आपका चैप्टर है ये आपके थ्योरेटिकल हैं तो इसे आपने प्रैक्टिकल ज़रूर करना है। थोड़ा थोड़ा करके आप इसको जितना आपको डेली कराया जाता है, पढ़ाया जाता है, उतना ही आपने क्या करना है, प्रैक्टिकल आपने इसे आपने करना है। तो फोर्थ लेसन अभी आप प्रिपेयर करेंगे इसको अच्छे से सेकेंड यूनिट टेस्ट के लिए। इसके बाद ही आप अपना प्रैक्टिकल करेंगे। ठीक है, अभी आप अपने प्रिपरेशन प्रिपरेशन करेंगे सेकेंड यूनिट टेस्ट के लिए, fourth lesson Windows Explorer. So thank you class.